Hey guys welcome back to my YouTube channel this is Sam Walker and आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको पांच ऐसे गेम्स बताने वाला हूं जो कि आपके PC की औकात चेक करने में आपकी हेल्प करेंगे। मतलब कि ऐसे गेम्स जिनके अंदर ray tracing का बहुत ही खतरनाक सपोर्ट दिया गया है एंड उन गेम्स की ग्राफिक्स भी बहुत ही ज्यादा फोटो रियलिस्टिक लगती है। तो अगर आपने रिसेंटली कोई RTX का ग्राफिक कार्ड खरीदा है या हाई एंड सिस्टम बनवाया है तो इस वीडियो को पूरी देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर जो भी गेम्स मैंने बताए हैं ना वो सारे के सारे टॉप नॉच गेम्स है एंड इन गेम्स को खेल के आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक के बारे में बात करना। तो यार इस लिस्ट का जो सबसे पहला गेम है वो है मेट्रो एक्सोडस एनहेंस्ड एडिशन। तो यार आप अपने PC की परफॉर्मेंस किसी एक ऐसे गेम में टेस्ट करना चाहते हो जो कि पोस्ट अपोकलिप्टिक एनवायरनमेंट के अंदर सेट हो, तो भाई आपको मेट्रो एक्सोडस एनहेंस्ड एडिशन जरूर से ट्राई करना चाहिए। यूं तो यार जो मेट्रो एक्सोडस है ना वो 2019 के अंदर आया था, लेकिन फिर भी इस गेम की जो ग्राफिक्स है ना भाई वो अपने टाइम से बहुत ही ज्यादा अहेड है। इवन अगर आप ओरिजिनल वर्जन भी खेलोगे ना तो उसकी भी जो ग्राफिक्स है ना वो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है, लेकिन जो एनहेंस्ड वर्जन है ना उसके अंदर ray tracing and higher resolution के टेक्सचर्स इंट्रोड्यूस कर दिए गए, जिससे जो ये गेम है ना वो एक नेक्स्ट लेवल गेम बन जाता है। प्लस हाई एंड ग्राफिक्स के साथ साथ इस गेम की जो स्टोरी लाइन है ना भाई वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। तो सिर्फ आप ग्राफिक्स के ही मजे नहीं लोगे, इस गेम का जो game play and story line है ना उसको भी आप बहुत ही ज्यादा एंजॉय करने वाले हो। इसी के साथ साथ यार इस गेम का जो ऑप्टिमाइजेशन है ना वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। आप 1050 Ti जैसे लो एंड ग्राफिक कार्ड के अंदर भी इस गेम को एंजॉय कर सकते हो। लेकिन एक चीज याद रखना कि जो एनहेंस्ड एडिशन है ना वो सिर्फ RTX वाले ग्राफिक कार्ड्स के अंदर ही काम करेगा। अगर आपके पास नॉन RTX कार्ड है ना तो ये गेम उसमें लोड भी नहीं होगा, मतलब चालू भी नहीं होगा। तो अगर आपके पास नॉन RTX वाला कार्ड है ना तो नॉर्मल वर्जन डाउनलोड करना। बाकी यार ये गेम बहुत ही ज्यादा चीप है, स्टीम के ऊपर आपको ढाई सौ रुपए का इसका गोल्ड एडिशन देखने को मिलेगा। तो अगर आप ट्राई करना चाहो तो एक बार इस गेम को जरूर से ट्राई करना। तो चलो यार अब मूव करते हैं इस लिस्ट के सेकंड गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो सेकंड गेम है वो है साइबरपंक 2077। तो यार अगर आप अपने PC की औकात एक ऐसे गेम के अंदर चेक करना चाहते हो जो कि एक ओपन वर्ल्ड गेम हो एंड मॉडर्न टाइम के अंदर सेट हो, तो भाई आपको साइबरपंक 2077 ट्राई करना चाहिए। इस गेम के अंदर जो ray tracing का सपोर्ट है ना भाई वो बियॉन्ड इमेजिनेशन है। इवन दो ये गेम तीन साल पुराना हो गया है, लेकिन इस गेम की जो ग्राफिक्स है ना भाई आज भी होल्ड करती है एंड आज भी कई गेम्स को टक्कर देती है। तो ये गेम बहुत ही ज्यादा परफेक्ट होगा अगर आप अपने नए RTX ग्राफिक कार्ड की औकात या उसकी लिमिट्स चेक करना चाहते हो तो। बाकी इसके बहुत सारे रीसेट वाले मोड्स भी है, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हो, उनमें और भी तगड़ी ग्राफिक्स हो जाती है इस गेम की। ग्राफिक्स तो अच्छी है ही इस गेम की, बाकी इस गेम की जो स्टोरी लाइन है ना भाई वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। आपको भी पता है कि जो CDPR के गेम्स होते हैं ना उनकी स्टोरी लाइन हमेशा ही बढ़िया होती है। प्लस इनका जो गेम प्ले है ना वो भी बहुत ही ज्यादा शानदार है। अब हाँ GTA से कंपेयर मत करना just because it's an open world game, क्योंकि यार कई लोगों की मेंटेलिटी ये होती है कि अगर कोई गेम ओपन वर्ल्ड है तो भाई वो GTA का कंपटीटर है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गेम बहुत ही ज्यादा शानदार है। मैं तो बोलूंगा कि अगर आपके पास RTX ग्राफिक कार्ड है ना तो साइबरपंक तो आप जरूर से ट्राई करना, नाइट सिटी बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लगती है। तो चलो यार अब मूव करते हैं इस लिस्ट के थर्ड गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो थर्ड गेम है वो है Spiderman remastered. Now I don't know कि ऐसा कोई बंदा होगा जिसको स्पाइडरमैन गेम के बारे में नहीं पता होगा, बट अगर आपको फिर भी नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो स्पाइडरमैन PC वाला वर्जन है ना, रिमास्टर्ड वाला, उसके अंदर ray tracing का बहुत ही तगड़ा यूज लिया गया है। मतलब जो न्यूयॉर्क सिटी है ना वो ray tracing ऑन करने के बाद बहुत ही ज्यादा रियलिस्टिक दिखती है। मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी है एंड भाई एब्सोल्युटली ये गेम ना ray tracing के साथ बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगता है। अब मेरे पास तो GTX सीरीज का ग्राफिक कार्ड है तो मैं तो एंजॉय नहीं कर पाया, लेकिन अगर आपके पास RTX सीरीज का कोई ग्राफिक कार्ड है, कोई हाई एंड ग्राफिक कार्ड है, तो भाई स्पाइडरमैन को ray tracing के साथ जरूर से खेलना। I know frame rate बहुत ही कम हो जाएगी, लेकिन भाई वर्थ इट है। मतलब जो ग्राफिक्स है ना वो डेफिनेटली वर्थ इट है उस फ्रेम रेट के ऊपर भी। बाकी गेम प्ले एंड स्टोरी के मामले में तो आप भी जानते हो कि जो सोनी के एक्सक्लूसिव गेम्स होते हैं ना वो कैसे होते हैं, हर एक गेम मास्टरपीस होता है। तो अगर आप अपने PC की लिमिट्स एक ऐसे सुपर हीरो गेम के अंदर चेक करना चाहते हो जिसकी ग्राफिक्स बहुत ही ज्यादा गॉर्जियस हो, गेम प्ले भी बहुत ही बढ़िया हो एंड स्टोरी लाइन भी शानदार हो, तो my friends you should definitely try Spiderman remastered. तो चलो यार अब मूव करते हैं इस लिस्ट के फोर्थ गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो फोर्थ गेम है वो है रिटर्नल। तो यार अगर आप कोई पोस्ट अपोकलिप्टिक गेम नहीं खेलना चाहते, आप कोई ओपन वर्ल्ड गेम भी नहीं खेलना चाहते, तो भाई आपको रिटर्नल ट्राई करना चाहिए। रिटर्नल एक rogue like space adventure game है जिसके अंदर अपना जो मेन प्रोटैगनिस्ट है ना वो एक प्लेनेट के ऊपर फंस जाता है। तो अगर आप कुछ सेमी ओपन वर्ल्ड या कुछ लीनियर टाइप का एक्सपीरियंस करना चाहते हो अपने न्यू RTX ग्राफिक कार्ड में, तो भाई आपको रिटर्नल जरूर से ट्राई करना चाहिए। इस गेम के जो ग्राफिक्स है ना भाई वो बहुत ही ज्यादा शानदार है, मतलब सच में बियॉन्ड इमेजिनेशन ही है। हाई एंड ग्राफिक्स के साथ साथ भाई इस गेम के जो गेम प्ले एनिमेशन या जो गेम प्ले मैकेनिक्स है ना भाई वो भी बहुत ही ज्यादा स्मूथ है। इस गेम की जो स्टोरी लाइन है ना भाई वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। इवन इस गेम के अंदर जो मॉन्स्टर्स वगैरह ये है ना वो भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। आपको मॉन्स्टर्स को मारने में बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। सच बता रहा हूँ ये गेम मैंने कभी भी नहीं खेला, बस एक बार मैंने मेरे फ्रेंड के PlayStation 5 के अंदर ट्राई किया था एंड ऑनेस्टली यार ये गेम मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया था। PC के ऊपर खरीद सकता हूँ लेकिन मेरे ग्राफिक कार्ड की इतनी औकात नहीं है कि इस गेम को मैक्स सेटिंग्स के अंदर चला सके। एंड आपको भी पता है कि जो सिंगल प्लेयर गेम्स है ना वो मैक्स सेटिंग्स के अंदर ही बढ़िया लगते हैं। तो कभी PC को अपग्रेड करूंगा या अगर PlayStation 5 खरीदूंगा ना तभी इस गेम को ट्राई करूंगा। बाकी अगर आपके पास हाई एंड PC या PlayStation 5 है ना तो इस गेम को आप जरूर से ट्राई करना। तो चलो यार अब मूव करते हैं इस लिस्ट के फाइनल गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो फाइनल गेम है वो है एलन अवेक 2। अब देखो यार इस लिस्ट का जो सबसे रिसेंट गेम है ना वो एलन अवेक 2 ही है एंड इसके बारे में तो आप सब लोगों को पता भी होगा। यूं तो पहले मीम बनते थे कि can it run Crysis, can your PC run Crysis, लेकिन आजकल जो मीम्स है ना भाई वो बदल चुके हैं। आजकल ऐसे बोलते हैं कि can it run Alan Wake 2 and ऐसा इसलिए क्योंकि यार जो एलन अवेक 2 है ना भाई इस गेम के जो ग्राफिक्स है ना वो बहुत ही ज्यादा फोटो रियलिस्टिक है। इवन कई जो high end RTX graphic card है ना वो भी हग देते हैं इस गेम को अल्ट्रा सेटिंग्स में चलाने पे। तो अगर आपने कोई नया PC खरीदा है जिसके अंदर RTX का मॉडर्न GPU है तो भाई इस गेम को अल्ट्रा में खेल के देखना, आपको अपने PC की औकात पता चल जाएगी कि आपका PC कितना कुछ हैंडल कर सकता है। अब भाई मेरे PC की तो औकात नहीं थी इसलिए मैंने ये गेम ट्राई नहीं किया, लेकिन अगर आपके PC की औकात है ना इस गेम को चलाने की तो एक बार इसको जरूर से ट्राई करना। ये गेम सिर्फ ग्राफिकली अच्छा नहीं है, इस गेम की स्टोरी लाइन है ना भाई वो भी बहुत ही ज्यादा शानदार है। अगर आपने एलन अवेक फर्स्ट वाला खेला है ना तो आपको पता होगा कि जो एलन अवेक टू है ना वो किस टाइप का गेम है। एलन अवेक टू बेसिकली एक सर्वाइवल हॉरर गेम है जिसके अंदर आपको भूत वगैरह ये चीजें देखने को मिलेगी। तो अगर आपको हॉरर गेम्स पसंद है ना तो आपको ये गेम जरूर से ट्राई करना चाहिए। ये गेम सिर्फ ग्राफिकली अच्छा नहीं है, इस गेम की स्टोरी लाइन भी बढ़िया है, गेम प्ले भी शानदार है एंड जो सिनेमेटिक्स वगैरह ये है ना वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है, तो आपको फुल ऑन एंटरटेनमेंट देगा। तो अब मेरे पास तो RTX वाला ग्राफिक कार्ड है नहीं, तो अगर आपके पास है ना तो आप इस गेम को एक बार जरूर से ट्राई करना। तो यार ये थे कुछ गेम्स जो कि हेल्प करेंगे आपको अपने PC की औकात चेक करने में। तो अगर आपको ये लिस्ट पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।